मैं गुलाव राव करंजुले पाटिल, एक्स प्रेसेडेंट अमबर्नाथ मुनसिपल कॉंसिट। अज के तारिक में जेल की जो आज प्रोग्राम हुआ जेल में इस विशे में बहुत सरी बाते करने के लिए है ऐसे राम भाई हमारे जो दोस्त है इनों ने और हमने चार दिन पहले ऐसे विचार हमारे मन में आये कि पाच हजार, दू हजार, दस हजार के लिए सालों साल कोई आदमी जेल में रहता है जबकि उसके किसी रेलेटिव को मालूम नहीं है या अनोन आदमी जेल में फड़ा रहता है और उसको जो पीड़ा सहने पड़ती है तो हमने ये 15 अगस्ट का जो जैसा देश को आजादी मिली तो ऐसे हमारे बंदियों को भी आजादी मिलनी चाहिए जरूरी नहीं के जेल में हर आदमी अफराद ही जाता है कई टैम ऐसा भी होता है कि जो किसी ने अफराद नहीं किया हुआ गल्ती से फसा हुआ भी आदमी जेल में रहता है और इसके लिए हमने मिलके ऐसा एक संकल्प किया कि 15 अगस्ट के दिन जितने भी आधरवाडी जेल में जिनका पैसे के हुझे से अंदर है दो हजार, पाच हजार, दस हजार, पंदर हजार, बीस हजार जो भी फाइन हुआ है वो फाइन भरके उनको आजाद करने का संकल्प गुलावराव करणजले पाटिल प्रतिष्ठान के तरफ से यह संकल्प हमने किया है अगले साल उनके लिए फिर अगर करना है करेंगे हम और यह तो गुलावराव करणजले प्रतिष्ठान जो है यह हमेशा दलित पेड़ी सुषित लोगों के लिए काम करती है बच्चे लोगों को जहां पे ग्रामीन बाग में 25,000 काफिया बुक्स देते हैं स्कूल के बैक्स और यह सब बाठते हैं अगर समझो खुद्रती ऐसा आप लोगों को आगर सवयोग है तो हम यह प्रोग्राम हर साल लेंगे, कोई बात नहीं अब आज तो हमने देखा है, हमारे से भी अच्छा उत्सा हुन हुए था क्योंकि राद दिन अपने बाल बच्चों के बारे में सोचने वाले टेंशन में रहने वाले, जो भी अपने फैमिली के बारे में मगर आज हमारे साथ जो दो कलाकर, मान कलाकर है और तिसरे हमारे जो जेठालाल, ये भी थे इनके वज़े से इतनी खुशी उनमें, या उसकी कोई मतलब शब्दों से गन्ना नहीं की जा सकती इतने खुश ही ले रहे हुए। इतने खुश होगे, इतने तालिया, इतने खुशुर, इतना मतलब में मेरे लाइप में पहला प्रोग्राम रहेगा, कि हर आदमी तालिय बजा रहा था और हर आदमी इंजोई कर रहा था। तो राम जी जिस तरह से इस तरह की कार करने का वो सोचते हैं, तो उनके साथ आप किस तरह से हर कदम पर उनके साथ किस तरह से आपका सभी होता है? और आज सिव राम भाइके मेरे दोस्ती नहीं है कई सालों से है और हम दोनों के भी विचार एक दूसरे से मिलते हैं और सामाजे कारे के लिए मुझे ऐसा experience है राम भाइको अगर कभी बता है कि भाइऑ ये ये सामाजे कारे करने का है तो राम भै अपना खुद का काम छोड़के, जेब का पैसा खर्चा करके गरिबों के लिए और कुछ भी सामाजी कारे करने में ततपर रहते हैं, उसमें कोई शक नहीं है. वियाईपी जी, आप क्या कहना चाहेंगे और जेल उस बारे में कुछ बताना चाहेंगे? बिल्कुल कुछ लोग ऐसे लोग भी थे, जो लोग मुझे जानते थे, कहीं में उसे मिला रहा हूँगा, कोई शो में, से लोग मुले थे, मुझे बोलते थे, पैशाना मुझे, मैं आपको फ़लाने जावा मिला था, उस लोग मेरे कौमेडी सरकेर से शट पे भी आया थे, त जो क्राइम होता है, बहले बलती से गय या कुछ भी हो, लेकिन जो उनको घसाने में जो आज मैं जाकी कि आप जानते जब किसी को हम जेल में रखते है, उनके पास को इंटेटिनमेंन नी होता है, लेकिन आज ऐसा लाग थे, वाक्य में वो स्वतंत्रतु है, मतलब इतना हम हमारे ज़रूत हो, तो डेफिनिली मुझे बुलाई है, मैं आऊँगा, क्रिकि ये सब करके जो दिल को सुकुन मिला आज मुझे, वाक्य में मतलब आज प्यारी निंद आएगी मुझे, दन्यार्ट। और एक चीज आप से जाना चाहा हूँगा, आज इंडर्पाइंडेंडेंस देर है, क्या ऐसी चीज है जो हमारे देश में चेंज होनी चाहिए एकॉर्डिंट। सबसे फ़हले जात वाती दूर होने चीज तब तक PM इतने देश बोले जा हूँगारा, सब कसा सब का विलगास,सब को जहानी दे रहा है, सब को लगता है कि मेरे वोट में लेलू, जात का वट में लेलू, मेरे सामाज का वोट में वोले। इस से देस आगे बढ़ेगा निया बस खाली वो उतने हमें रह जाएगा, जब तक सब लोग साथ में आएगे, मैंने जब कोई भी पीम है, लेकि जब तक पूरे देस को साथ मिलने के नहीं चलेगा, तब तक देस का विकास तो 100% नहीं होगा, ति हम जाए कुछ भी कलें, और देस आगे बड़ी रहा है, ऐसे आपको अब भी जानते हैं, बहुत सरी चीज़े चेंज़े होई है, जो पहले हम गंटों कातारों में रहते थे, अभी फटक से मुबाइल में हो जा रहा है, मतलब इतना कुछ लोगों नहीं दिखाए दे रहा है, तो उनकी बात लगे, ले अपना काम करें, वो अच्छा करें, लेकिन मोदी जी काम अपना अच्छा कर रहे, यह सब लोग जानते है, जो हमारे सिपाई है, जो बॉर्डल्स पर हमारी रक्षा के लिए वो अपना घर छोड़के वहां पर होते हैं, उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे, अप उनके स में अच्छा करेंगे, जो बिल्कुल आज मैंने वही मेरा आज मैंने जो पर्फॉम किया है, मैं पूरे प्रॉरे मिलिटर के ड्रस में ता हूं, मैं एक जवान के ड्रस में आज पूरा आटम किया हूंओ पूरी फारिंग वारिंग में, गले से पूरा एक साउंड निकालता है, जिन पे सिर्फ यह होता है, इमके हाथ में बंदुक होती है, सामने दुश्मन होता है, अगर उनको हसाया जाया तो सायथ वो रिलेक्स हो जाया, तो मौका मिलेगा तो आप लोग ले जाएंगे, तो हम चलेंगे, बसकि मैंने काफिलों के से बात की है, मिडिया एक माते म है, अगर शुट्व को मुझे सुन रहे है, उनको मी बधाई जेता है, सबसे पहले नवाजी निसे देखी, हर्मन तेरे बेबे का मटर ने क्या अमा, क्या ग्रती से मारा पागल है क्या, पंदर आगस्ट की सुप्तामना जयता है, थैंक्यू बरे मुच, थैंक्यू, थैंक् राम भाई, आप इंडिपेंडेंडेंज जी का मौका है, कितना इंजॉइ के आप लोगों ने हम लोगों के साथ है, जी, जी, मैं सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ राम जी का, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि इस से बढ़िया हम 15 दिन का यूज कर सकते हम कुमेडियन हैं, आसाते हैं, शो बगेर हम करते रहते हैं, इदर उदर जाते रहते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा मज़ा जो आया आज के शो में आया, जिसमें जेल में जाकर पहली बार जेल देखी, जेल में जाकर एकेडियो को देखा, और उनको अंसाने का मौका मिला, त अभर इसको का एक उनके सामने इसको अपने किया और अगर कुछ करना चाहीं अमरी उडियूंस के सामने हम है। उनके साम मोधी जी के से तुमें मिला नहीं हुँत तक रावल जी से मिला था वहां है। और कई और जगें के नेता वगरा रहते हैं दुआ किया था। मोदी जी जैसे आज पर्दान मंतरी हैं 15 अगस्ता है तो मोदी जी बोल रहे हैं भाई यो बेनों मैं मेरे देश वाशियों को आज सुनतरा दिवस के मौके पर बहुत-बहुत बधाई देता। बहुत-बहुत धन्यवाद। इस तरह की खबर आई मेडिया में उसको लेके बताना चाहेगे। परिसानी मुझे तो नहीं हुई थी। लोगों को जाद हुई थी। जब वीडियो वाइरल वा तो लोगों को लगा तब यह क्यों नहीं आया। लोगों को लगा भी यह चीज आने चाहिए थी। लेकिन ऐसा है आज यूट्यूब है हमारे पास। और यूट्यूब पर हम कुछ भी कर सकते हैं। हमें वाजादी है करने की। तो ज़्यादा कुछ नहीं था कि कई चीजें जो नहीं चलती हैं इंटेटेन्मेंट चैनल पर जो अपने अपने चाहिए पर आपको नहीं था कि अपना चाहिए उनको बहुत पसंद भी आए था तो आपने उनको नहीं भोला कि यह क्यों नहीं हो रहा है शापलस को आपको बड़े है आपको बताऊगा सर्फ चैनल अलग चीज होती है वहां जज रहते हैं उनका अलग सिस्टम रहता है उनका सिर्फ नंबर देना काम होता है वह जो बाकी चीज़ें वह चैनल डेखता है वह अक्षे कुमार जी नहीं देखता है इसके बाद एक निटर्वी कहा था दावयर में जो इंटर्वी वह था आपका और इसको लेकर काफी बावाल हुआ था उसको लेकर आपके आप काफी आमसे आ चाहिएं लिएं उनक याद हो का निया हुआ पर日本 वेकर ऑखे संख्राइब्क आज नहीं नहीं परेशाद है मेराद कि उसके बाद मुझे पता चला जब बड़े बड़े नेता मुझसे मिले कि आप अच्छा करते हैं आप करते रही है तब मुझे लगा कि यार ऐसा कुछ हाई नहीं जो विरोध कोई कर रहा हूँ अच्छा करते हैं तो आज जब आप जैसा जैसा मुझा है पंदर अगस्त का तो हम उस थीम भी बेसी रखते हैं जैल में जारे हैं तो कैसे हंसायाद है उनको कैसे अच्छी रिलेट करेंगे तो वैसे ही रहता है वाकी मोदी जी और राहूल जी है मैं उनको जैसे संता बनता है वैसे रखता हूं कि संता ने ये बोला तो बनता नहीं ये बोला है तो राहूल जी ने आरोप लगा है तो मोदी जी ये बोलेंगे तो वैसी चीज़ें रहती है सब लोग हसने चाहिए ब आप भी शूट तो आप भी करते हो, आप फिर ही दिखाते हो, प्रेकि आप लोग भी आप बंदे हो है, ठीक है, सही बात है, कि कुछ चैनल को नहीं दिखाना चाहिए, शायद किसी को हट हो सकता है पत्रकार को भी निकाला जाए, आप भी मालूम होगा, दो बड़ी एडिटर को निकाला जाए, चुके उन्होंने नरेंदर मोधी की पर स्ट्यूई कर दी, जो रियालेटी चेक करके पता चाला, बाद मेर, पर ये तो नहीं होना चाहिए, पत्रकारों को खुली आ जाती है, ब कुछ चीजे परकार के लाप मिंदे ने करना है, जो इसे देखा जाए, ये देश के, जो चार स्टमब है, उसमें से एक पत्रकार है, मैं खुद भी अक पत्रकार हो, संपधक हूँ, मेरा नया जर्बर करके शापताई निकलता है, मगर जैसा पत्रकारों में भी बहुत सारी बाते होती हैं, अभी जैसा आपने बताया कि वे दुप शंपादक मतलब पत्रकारों को निकाला गया है, तो सारी सार गलत है, निशाद करने लाइक यह बात है, क्यों पत्रकारिता इतनी मजबूत है कि सुप्रिम पूट को भी ये आणा पड़ा मेडिया के आणा पड़ा। आनि चारों खंबे में से सबक्रिवूत खंबा ये पत्रकारिता है, पत्रक है. गुट्झ पत्र है. तो इसके पास सुप्रीमगोर्ड को भी आना पड़ा। तो ये सबसे बड़ा मतलब हाने ओकैसे忘लों कहार इसको अगर कोई हिला क इसके उसम जो कमजोर करता है तो उसको मोतोर जवाब सभी पत्रकारों मिलके देना चाहिए यह पत्रकारों का धर्म है आज के इस प्रोग्राम पे यह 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 पंदर अगस्त है और इस सुब अवसर पर आज मैं साथ हिंदुस्तान की वो दो महा नस्तिया है तो सबसे पहले राहूल जी क्या कहेंगे आप लोगों की बारे में देखिए भाईया यह सूपमूट की सरकार है यह जूटी-मूटी बाते करती है इन्होंने कहा था कि पीम बनने के बाद में विकास होगा लेकिन भाईया कहा है विकास मुझे जवाब चाहिए जवाब का सव चाहिए मुझे विकास तो था ना भरी या शायद आपको निखाएनी देरों को विकास है या नहीं पीम साब आप कुछ कहेंगे आप वियाईपी जी मैं सहयजादे जी को एकी बात कहना चाहता हूं यह कह रहे हैं पीम बनने के बाद में विकास नहीं हुआ चाहिए सहयजादे जी मेरे पीम बनने से पहले आप उपाध्यक्स थे अब अध्यक्स बनने यह विकास नहीं है क्या और आपसे गले मिले के उमके जयदा विकास हो गया जैसे कि आज हमने आजरवाडी जेल कल्याद में कारेक्षेन लियँ लिया वहाँ दिलिप जोशी जी, शामरंगिला जी, वी आएपी जी, इन सब का हमने वहाँ स्वागत किया और कैजियों के साथ उनका एंटर्टेन्मेंट का फंक्शन ने गराखा गया था उनका मार्ग दर्शन भी इन्हों नी किया है वहाँ एक स्वास्थ भारत अभियान के कुछ लोग आयते जिन्होंने वहाँ पर योग फ्रशासन और योग का उन्होंने वहाँ पर डेमोंस्ट्रेशन गिया एक बात उन्होंने बताई कि जो स्वच्छ बारत है, स्वच्छ बारत तब होगा जब स्वच्छ भारतिये बनेंगे, स्वच्छ बारतिये बनने के लिए हमारी जो सोच है, हमें पहले हमारी सोच को अच्छा करना है, सोच जो हमारी साफ होगी, स्वच्छ होगी, तब जाके जो सच्छ भारत अभियान है, वो रंग लाएगा और वो काम्याब होगा. जेल में जाकर आपने इस सेलिब्रेट के और आपके जो इतने सारे गेस्ट आपने इंवाइट करने में क्या आपको कोई दिक्कत है या सभी लोग रेडी होगा इस चीज़ आज से चार-पंच दिन पहले हम बैटे थे मैं और गुलाब राओ जी एक मूवी चल रही थी जेल, हम जेल मूवी देख रहे थे तो वहीं पे वो जेल मूवी देखते देखते गुलाब जी ने बताया के देखो जेल में हाँ लोग बैठे एक साल से कोई है कोई दो साल से कोई तीन साल के जिनका जामिन हो गया उनको बाहर निकलने के लिए सिर्फ पैसो की जरुत है वो भी लामाँ दो अज़ार तीन अज़ार पाचीज़ार अज़ार तो क्यों ना हम उनके मदद करें उसके बाद मैंने जो स्पेशल जेल के आई जी है विए जादव साफ उनके आगे यह प्रस्ताव रखा कि हम इस तरह की गवर्रमेंट से मनजूरी चाहिए कि हम कैदियों को मु लेकिन उनको आमने रिया करवाया तो सब जन ने तुरंत हांगे दिया और किसी ने भी आने के लिए कोई दिक्कत या कोई प्रॉब्लम में फुरी सब पॉच गया इहां पर फुरी उन्होंने अपना प्रोटोकॉल किया अपना कीम्टी वर्क निकाल के हमारे साथ आगे किस उन्होंने मिलके या आइडिया कि और उसके बाद हमने जेल के आईजी विए जादव उनसे कॉंटेक किया और उनसे हमने गवर्मेंट से पर्मीशन मनवा के यह कादे किया अब को जेल के अंदर जाना और वहां पर प्रोगाम करना तो पहीं ना कहीं बहुत सारा अब मोरी स तुरंद एक पत्र बना करके मुझे फैक्स करें मैं अभी on the spot आपको अप्रोग देता हूँ मैंने उनको फैक्स किया विदिन 5 जिने के अंदर मुझे जेल से कॉल आता है कि हमारे सुपीरियर्ज ने हमको ओर दिया कि इस तरह का आपका फॉल्शन करना चाहरे और उसके मैं कुछ अरपी ते हैं तो हमने हम नहीं चाहते थे करे क्विद्ध आरोपी को हम कुछ चूड़ाई कि हमने उनके नाम कट किया को पता हैं हम एक जिनको हम चूड़ाई भी तो पता है वह दूब दिन बाद फिर महां दाएंगे तो हमने वह नां कट करके लगब 20 से 22 लोग को आज की दिन हमने मुप्त कर आए बहुत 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 हमारी रियल स्टेट का जो यह है पहले तो मैं 90 से यह लाइं में हूँ है जो आज हम हमरे घर लेते हैं क्योंकि हमको छेवा लेते हैं और हर सुख दूप में उनके साथ हम रहते हैं, इसलिए हमको अमबरनात में सबसे अच्छा मतलब रियल एस्टेट में हमको अच्छा सपोर है, पुरे वर्ड में रियल एस्टेट में मंदी है, मगर हमारे पास मंदी नहीं है, आप भी आप जब बेठे रहेंगे तो बहुत का इतने अच्छे बिल्डर है कि लोग आपको पुरणे लोग आके मिलते हैं, आज भी सारे लोग उतर के हमारा स्वागर्थ करते हैं, और हर 6 जनूरी को 15 अगस्त को हम खुशी से वह आप जाते हैं, और लोगों से मिलते हैं, और वहापे राष्ट्रे दोजपने हैं, और वह जाते हैं, लाइर आते हैं, जैसे लोग ने जेल पिछर देखी, इन दोनों ने, अब हम एनको बार्डर पिछर दिखाऊ, जैसे आपने पुछा कि बाम्बे में क्यों नहीं हम बिजनस करते करते social work भी करते हैं, वमारा बिजनस 40 %, 60% social work है, मेरे दो ट्रस्ट है, और मैरे अक्वार भी निकलता है, तो मुझे उसी में भी ज्यादा रुच्छी होने के कारण हम अपना गरूबर यहाँ पे अमभर्नाथ, बद्लपूर और कल्यान यहाँ तकrog रखते हैं, नासिक में भी मेरा काम चालू है, सिरिणी में भी चालू है, यहां तक सिमित रखते हैं, बंबे में अगर काम करना है, तो इतना investment करने की बहुत बड़ी investment होती है, और हमको यहाँ पर सूठ है, इसलिए हम यही पहे हैं। पूरे साल बर में हम लोग मतलब ग्रामीन विवाग में जो बच्चे रहते हैं, उनको हम 25 अजर भूक्स देते, उनको बैक्स देते, नीड है, बीमार लोग है, जो कैंसर है, पिर बहुत सारी बीमारी के जो लोग है, उनकी दवा लेने की समझो, शमता नहीं है, तो मेरा सामन मेडिकर स्टोर है, वहां से मोपत में हम दवा देते हैं, उनके लिए, और ऐसे बहुत सारे आउपरेशन भी हम अपने खर्चे से करते हैं, और जीदर भी समझो, हमारी जरुद पढ़ती है, वहां पे हूं, आस्तमा क्याम चलाते हैं, जब कि वर्ड में, हिंदूस्तान में में सिर्फ हैदराबाद में चलता था, ओके हम हम अमबरनाथ में चलाते, आठ से नौ हजार लोग यहां पे उसका लाब उठा थे, और खाली लाब ने, तो उसमें से जो पत्थे और दवा बरोबर लेते हैं, उनको 80% लोगों को फाइदा मिलता है, जो अस्तमा क्याम इतना बड़े पाइमानें पे, जहां पे दिल्ली से लोग आते हैं, नौएडा से लोग आते हैं, गुजराज से लोग आते हैं, एंपी से आते हैं, ऐसा हमारा एक सोशल वर्क है और बिजनस भी है। मैंने मेरा स्टडी जो है, नियो एंट पराइज इस बिजनस टाजब में किया है, तो मेरा स्टडी है, उसके सबसे हमेशा सूचते हैं, लेकिन मैं सोचता हूँ, मैं देट, मतलब उनका क्वालिकेशन 10 थे, वो पासओट ने 10 थे, बस उतने, लेकिन उनका जो डिस्डम है और जो सोच है, वो काफी मर्लब आज के जमाने से भी काफी आगे है, तो आज आप गय थे जेल में और कैदी से, क्या कहेंगी, कैसा लगा आपको, क्या बातचीत हूँ इनके सब आपको, वहाँ से गय था, काफी कैदी जो थे हमारे अंबरनाच से ही थे, कैदी जाता है, हर कोई जरूरी नहीं कि गुनेगार हो, वह आरोबी होता है, तो हमने बातचीत कि वह अंबरनाच वाले कैदी जाते है, बैट को मिले, उन्होंने बोला कि आप हमारे यहां से इतना अच्छा सोच अउलाज, कोई है, यह सोच कि हमारा मतलब हमको गर्व मैसूस होता है, एंचा आप हम आते कार में पूछा कि क्या आप अप उन्होंने बता है, मुझके इसा हम बुले हो, इसके लाहां बहुत सारे कैदी थे उसमें, जिन्होंने रिख भी किया होगा, बहुत सारे क्रिमिनल केसिस होंगे उनके उपर, तो कैसे चुनाओ किया, जैसे सर ने बताया कि सब्दाइस लोगों को बाहर निकला गया है, तो उसमें से कैसे चुनाओ किया आप लोगोंने की, यही सच्चा इंसान है या पर उस दान में कुछ बताया है? मतलब उसमें साथ जो पैटी केसिस होते हैं, जो माइनर केसिस होते हैं लिकें उस पर उनको सजा मिलती हैं, या तो सजा भी नहीं मिलती हैं, उनको ट्राइल पर चालू रहते हैं, और सिफ बेल हुआ रहता है और पैसे बाता ना वाकिय रहता है, लेकिन बाहर कोई सोर्स न पाप लोग ने हम चुटते किसे जो नेडी है उतो सब आप बताएए आप गया थे जेल में अगर कुछ बताया है अगर में इनका इंटोडिक्शन देलो मैं इस तरही कि कॉमेडी करना कभी भी जेल जा सकता हुआ आपका इंटोडिक्शन देलो मैं भाई मैं अपने इंटोडिक्शन क्या थूआ है अगर बढ़ना पड़ेगा भी जा साथ मुंगई के बहुत मश्यूर फंकार कलाकार कभी भी रह चुके है और एक्टिवी रह चुके है तो आज कर दो उतानने का मुपा मिलिया है मैं आप सभी को सोतेंदरता दिवस की बधाई देता हूं अभी दो तीन दिन पहले करणुले साब मेरा जीन इस पर प्रोग्राम था तो एक टॉपिक मिला था भारत छोड़ो तो मैंने का कि वो बोलने थे क्या-क्या भारत आई है तो में निगा कि सबसे पहले उन वच्छों को भारत छोड़ना चाहिए जो मिलते ही जैंहीं नमस्कार नहीं बलते हाई भरो लव यू ब्रो थैंक्स ब्रो तो ऐसे जो हैं इंग्लिश भारत नहीं इंग्लिश कल्चर भारत छोड़े और यहां पर आप देखे रहे ह तो कसी उनको बोला ही नहीं पला, उसके पहली भारत छोड़ दी, ऐसे लोग भी हैं जो बिना कुछ बोले अपना काम कर दे रहे हैं, और मुसे प्रेस वाले ने पूछा था कि मोदी साव ने सजेशन मागा था, कि इस बार में 15 अगस्त को क्या भाष्ण में बोलू, मैंने मोदी जी पूछ रहे हैं, इस बार क्या बोले, बेटा वो कुछ भी बोले लेकिन कम बोले, क्योंकि चार थाल थे बोली रहे हैं, लेकिन देश है, हम किसी पारटी के नहीं है, जो दिखता है, हम वो बोलते हैं, और सारे जितने हम कॉमीडियन हैं, देश में जो भी मैं अंबनाज शहर का ही हूँ, अंबनाज शहर से मैं मुंबई में जाके जो भी थोड़ा बहुत कर पाया, यह बहुत बड़ी बात है, क्योंकि यहां से वहां जाना ही श्ट्रगल है, एक ने मुझसे पूछा यार कि तुम यह काम कर लोगे, मैंने का जो अंबनाज से मुंब कि दादा के पतिचिन्नों पर चल रहे हैं, और बड़े योग सुपूत्र हैं, मैं कहीं भी देखता हूँ, विशुजीत प्राइड तो मुझे गर्व होता है, अभी गर्व हो रहा है, किसी दिन में उसे खुद रहूँगा, क्योंकि आजादी बहुत बड़ी चीज है, अजाद कराएं, बस कर पगड़े बुलाएं, बस सभी को सुतंता दिवस के शुब कामना है, अच्छा लग रहा है, और मैं अगर इसकी बात चल रही है, कुछ एक दो लाइने, अगर सिद्धु जी के बारे में नो हो तो फिर मजा नहीं आता है, सिद्धु जी हर बात में म मुहावरें, बिना मतलब की मुहावरें मारते हैं, कभी-कभी ऐसा लगता है कि उनको सीमा पर रख देना चाहिए, मुहावरें मार मार के दो थिन पाकिस्तानी सेनिक मार डाले, और जाते जाते दो लाइने में पाकिस्तान के बारे में तो कहना ही चाहूँगा, क्योंकि करता हूं और पाकिस्तान से शुरू करता हूं कि अब बच्चों को बच्चा कहना बच्चों का अपमान है हर लड़की है अईश्वर्या हर लड़का सलमान है और मेरी प्रेमिका इतनी सुन्दर जितना हिंदुस्तान है उसका बाप दुष्ट है इतना जितना पाकिस्तान है जो आज तक कहा पे भी भारत में ऐसा प्रोग्राम नहीं लिया गया वो आज प्रोग्राम राम आज़ा साथ और गुलाबराव करंजुले प्रतिष्टान के माध्यम से अद्रवारी जेल में बियाईपी साथ शामराजिला साथ ऐसे दिलिव जोशी साथ इनके सहयोग से मतलब 99 परसंट इनका उसके अंदर 100 परसंट रोल था इनके वज़े से वो प्रोग्राम में इतना चार मा गया मुझे लगता है कि कैदी बहुत साल के बाद हसे होएगे इतने और मैं तो पॉलिटिकल परसंट हूँ मैं तो जिंदे की भर सब मतलब शो देखता हूँ इतनी खूशी है और इतनी तालिया ओर इतना शोर में कई देखा लें मतलब इंके कंड़े पे दोनों के कंड़े पे तो इतने खूशी होगे उनको मुझे नहीं लगता है कि उनके पेशारे पैसा लग रहा था कि वो जेल में कि जेल में जो आदमी परेशान होता है, खुसी वाले आदमी को हर कोई हसा सकता है, मगर परेशान आदमी को हसाना बहुत बढ़ी बात है, और ऐसे मुखे पे हमको दो डायमंड मिले, कि जिन्होंने उनके जीवन में खुसी बरी, जिन्होत बहुत धन्यवाद, आज इन्होंने ह हमको सहयोग किया, मैं उनका स्वागप करता हूँ, और विनंती करता हूँ कि हर साल वियाईपी साभ हमको मिले और आईसे हम प्रोग्रम करते रहे। बिल्गुल साथ, तो मंदल साभा, वो यहार खमाते हैं। तो कि अगल लगाएं। देखें! कि अगल लगाएं। कि अगल लगाएं।